तो दोस्तों मार्केट में आज देखिए हमको भारी गिरावट देखने को मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, निफ्टी की बात करें तो निफ्टी में देखिए अराउंड 210 पॉइंट्स की भारी गिरावट। वहीं अगर आप sensex की बात करें तो sensex में भी अराउंड, अ, जो है अराउंड साढ़े छह सौ से 700 पॉइंट्स की गिरावट हमको देखने को मिल रही है। तो मार्केट में दोस्तों इतनी गिरावट क्यों आ रही है, इसके पीछे क्या कारण है? तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर पाँच ऐसे मेजर रीजंस हैं जिसकी वजह से मार्केट्स में हमको करेक्शन देखने को मिल रही है। तो इन रीजंस के बारे में दोस्तों हम चर्चा करेंगे, क्या इनका इंपैक्ट होने वाला है और निफ्टी में कहां तक ये गिरावट और हो सकती है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। थोड़ी और डीप दोस्तों मुझे लगता है ये गिरावट हो सकती है, उसके पीछे के रीजंस, ये पांच रीजंस इस वीडियो में बताऊंगा। साथ ही साथ हमारी क्या यहाँ पर स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, हमारी क्या रणनीति होनी चाहिए आगे मार्केट में portfolio लेवल पे, वो भी आपको बताऊंगा। और पर्टिकुलरली दोस्तों किन सेक्टर्स पे मेरी यहाँ पर नज़र है वो मैं बात करूंगा आपके साथ, कौन से stocks पे आपको यहाँ पर नज़र रखनी चाहिए, portfolio लेवल पे हमको यहाँ पर क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी चाहिए ताकि हमारा दोस्तों यहाँ पर लॉन्ग टर्म में एक हम यहाँ पर सर्वाइव कर पाएँ। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको मैं देने वाला हूँ। तो चलिए टेक्निकल चार्ट पर अगर हम देखें तो निफ्टी में अगर आप देखें दोस्तों ऊपरी स्तरों से ऑलमोस्ट राउंड ऑफ में अगर हम बात करें तो 6% की हमको यहाँ पर करेक्शन देखने को मिल चुकी है। और हो सकता है ये करेक्शन और थोड़ी हमको बढ़ती हुई देखने को मिले, क्योंकि देखिए 50 डे मूविंग एवरेज यहाँ पर ब्रेक डाउन कर दिया है और जो नेक्स्ट सपोर्ट अब अच्छा सपोर्ट यहाँ पर नजर आ रहा है वो आ रहा है अराउंड 17,200 से 17,300 के बीच। तो इस लेवल तक निफ्टी हमको और गिरावट दिखा सकता है, depending upon the situation, market में क्या यहाँ पर सिचुएशन रहती है। तो ये दोस्तों करेक्शन और डीप हो सकती है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं क्या है यहाँ पर रीजन। तो सबसे पहला रीजन दोस्तों यहाँ पर जो सबसे बड़ा रीजन है जिसमें मार्केट में, जिसकी वजह से मार्केट में नेगेटिव सेंटीमेंट जनरेट हो रहा है, वो है दोस्तों इन्फ्लेशन का फियर। इन्फ्लेशन का दोस्तों यहाँ पर डर जो है मार्केट में साफ-साफ दिखाई दे रहा है और महंगाई की जो मार है यहाँ पर पड़ती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से इंडेक्स लेवल पे हमको करेक्शन देखने को मिल रही है। और आपने देखा जो ये क्वार्टर टू के जो रिजल्ट का दोस्तों यहाँ पर जो सीजन था उसमें आपने देखा जितने भी एफएमसीजी कंपनीज हैं, कंज्यूमर वाली कंपनीज, कंज्यूमर ड्यूरेबल जो कंपनीज हैं, पेंट कंपनीज जो हैं, केमिकल कंपनीज जो हैं, या फिर आप बात करें फार्मा कंपनीज, मतलब जितने भी ज़्यादातर सेक्टर्स में आप देखिए मार पड़ती हुई देखने को मिली इन्फ्लेशन की। आप अगर आप देखें मार्जिन काफ़ी ज़्यादा नेगेटिवली इंपैक्ट हुए हैं, तो ये इसकी वजह से आप देखिए स्टॉक में ये इंडेक्स लेवल पे हमको करेक्शन आ रही है। तो ये है दोस्तों पहला रीजन। दूसरे रीजन की हम बात करें, पहला रीजन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इन्फ्लेशन। दूसरा रीजन अगर हम बात करें तो फेडरल की जो टेपरिंग दोस्तों ऑलरेडी अनाउंस हो चुकी है, जिसकी वजह से इंडिया जैसे इमर्जिंग मार्केट में हमको थोड़ा बहुत प्रेशर देखने को मिल रहा है, क्योंकि डेफिनेटली अगर टेपरिंग होगी तो मार्केट से लिक्विडिटी दोस्तों वहां पर सक होगी, तो लिक्विडिटी सक होगी तो इंडिया जैसे इमर्जिंग नेशंस में से पैसा निकलता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर definitely interest rate, interest rate जो हाइक होते हुए देखने को मिलेंगे, इंटरेस्ट रेट हाइक होंगे तो इमर्जिंग मार्केट में पैसा डेफिनेटली निकलता हुआ हमको देखने को मिलता है। तीसरा रीजन, ये चीज़ दोस्तों आपको मैं डिटेल में पिछले वीडियो में भी बता चुका हूँ। तीसरा रीजन दोस्तों यहाँ पर हम बात करें तो एफ I I और एफ पी I यहाँ पर दोस्तों लगातार माल बेच के निकल रहे हैं, जिसकी वजह से भी मार्केट में हमको करेक्शन देखने को मिल रही है। उसके पीछे भी सेम रीजन है दोस्तों, वैल्यूएशंस काफ़ी ज़्यादा हो गए थे इकोनॉमी। अगर हम बात करें Nomura, Morgan Stanley, Goldman Sachs जैसे जो बड़े ब्रोकरेज फर्म्स हैं, जो बड़े इन्वेस्टमेंट बैंकिंग जो है, इन्वेस्टमेंट बैंक, बैंकिंग जो फर्म्स है, उन्होंने लगातार यहाँ पर जो है नेगेटिव स्टेटमेंट्स दिए हैं इंडिया की इकोनॉमी के लिए, तो ये भी एक रीज़न है। चौथा रीज़न अगर हम बात करें तो ये है दोस्तों, हाल ही में डेटा आया है डब्ल्यूपीआई और सीपीआई इंडेक्स, यानी कि होलसेल प्राइस इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। तो यहाँ पर जो डेटा है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा मतलब दर्शा रहा है कि महंगाई बहुत ज़्यादा है। तो होलसेल प्राइस इंडेक्स की बात करें तो करीब करीब दोस्तों अक्टूबर मंथ में ये जो हो चुका है 12.50%, जो कि सितंबर में अराउंड 10.60% के आसपास था। तो देखिए यहाँ पर 2% की हमको राइज देखने को मिली है। सीपीआई की बात करें तो सीपीआई में जो अभी अक्टूबर का डेटा है वो अराउंड 4.50% का आया है और जो सितंबर में था अराउंड 4.30% के आसपास था। तो यहाँ पर भी मतलब कि फूड इन्फ्लेशन भी बढ़ रहा है, साथ ही साथ दोस्तों होलसेल लेवल पे बिजनेसेस पे भी यहाँ पर महंगाई की मार देखने को मिल रही है। तो पांचवा रीजन अगर मैं आपको बताऊं तो पांचवा रीजन है दोस्तों यहाँ पर वो है पेटीएम की लिस्टिंग। जी हाँ दोस्तों, पेटीएम की जो लिस्टिंग हुई है वो नेगेटिव लिस्टिंग हुई है। लिस्टिंग डे पे ही अराउंड 27% हमको यहाँ पर नेगेटिव जो है डिस्काउंट में देखने को मिला। पेटीएम सबसे बड़ा आईपीओ था दोस्तों, बिगेस्ट आईपीओ था इंडिया का इंडिया का तो इसकी वजह से भी मार्केट में नेगेटिव सेंटीमेंट जनरेट हो रहा है। आज भी अगर आप देखें तो आई थिंक अभी 12% के आसपास हमको इसमें करेक्शन देखने को मिल रही है। तो ये पांच रीजन है जिसकी वजह से मार्केट दोस्तों हमको यहाँ पर प्रेशर में देखने को मिल रहा है। लेकिन हमारी क्या रणनीति रणनीति होनी चाहिए, ये है मेन क्वेश्चन यहाँ पर। तो देखिए दोस्तों, अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको यहाँ पर दोस्तों मार्केट में बने रहना चाहिए, मार्केट में जो करेक्शन है उसका फ़ायदा उठाना चाहिए और क्वालिटी कंपनीज में आपको निवेश करना चाहिए। मार्केट में दोस्तों सर्वाइव करना मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। मार्केट में अगर हमने लॉन्ग टर्म सर्वाइव कर लिया तो डेफिनेटली वेल्थ तो यहाँ पर अपने आप बन जाएगी, क्योंकि निफ्टी में चाहे दोस्तों करेक्शन आ जाए, चाहे ये करेक्शन मान लीजिए 16,000 तक भी चला जाए, लेकिन अल्टीमेटली जो है निफ्टी हमको लॉन्ग टर्म में ऊपर ही जाता हुआ देखने को मिलेगा। यहाँ पर कई ऐसे इवेंट हुए, अगर हम बात करें 2008 में आपको पता है यहाँ पर जो है फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ, 2000 के आसपास डॉट कॉम बबल आया, फिर हर्षद मेहता स्कैम था 1992 में। फिर यहाँ पर अगर हम बात करें तो 2014 में आपको पता है जो इलेक्शन वाला सीन हुआ, डीमोनेटाइजेशन आया, फिर कोविड आया। लेकिन आप देखिए मार्केट यहाँ पर हमेशा, तो इकोनॉमी इंडिया की जो है इमर्जिंग इकोनॉमी है और इमर्जिंग इकोनॉमी होने के साथ साथ दोस्तों एक ज़बरदस्त हमारी जो है हमारी जो स्ट्रेंथ है वो है पॉपुलेशन। तो डेफिनेटली यहाँ पर कंजम्पशन तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, कंजम्पशन बढ़ेगा तो हमारा हर चीज़ में हमारी इकोनॉमी हमको ऊपर ही जाती हुई देखने को मिलेगी। तो लॉन्ग टर्म में आप दोस्तों डेफिनेटली यहाँ पर बने रह सकते हैं। लॉन्ग टर्म में आपको यहाँ पर निवेशित रहना चाहिए, लेकिन कहाँ निवेशित रहना चाहिए वो इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, क्वालिटी कंपनीज में आपको इन्वेस्ट करना है, यह बात हमेशा ध्यान रखिए। क्वालिटी कंपनीज में, लीडर कंपनीज में, मोनोपोली कंपनीज में, मैनेजमेंट अच्छे वाली कंपनीज में जो पहले क्राइसिस झेल के आ चुके हैं ऐसे उन कंपनीज में आपको निवेश करना है और लॉन्ग टर्म के लिए बस आपको निवेशित रहना है। मार्केट में पैनिक नहीं करना, पैनिक करेंगे तो डेफिनेटली वहां पर आप माल बेच के निकल जाएंगे और लॉन्ग टर्म में फिर आपको काफ़ी रिग्रेट होगा। इकोनॉमी में, इंडिया में इन्वेस्ट आपको ज़रूर करना है। तो कहाँ पर मेरी नज़र है, तो मेरी दोस्तों डेफिनेटली यहाँ पर नज़र है बजाज फाइनेंस पे।
और जैसे एक और रीज़न मैं आपको बताना चाहूँगा, छठा रीज़न आप यहाँ पर कंसिडर उसको कर सकते हैं, वो है दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में आप देखिए आज हमको गिरावट देखने को मिली और रिलायंस आपको पता है सबसे बड़ी यहाँ पर कंपनी है मार्केट कैप के लिहाज से और सबसे ज़्यादा इसका वेटेज है इंडेक्स में, तो डेफिनेटली इसकी वजह से भी आज हमको गिरावट देखने को मिल रही है। सऊदी अरामको की जो डील है वो जो कैंसिल हुई उसकी वजह से नेगेटिव सेंटीमेंट जनरेट हुए हैं। मैंने यहाँ पर वीडियो भी बनाया था, करेक्शन मैंने आपको बोला था यहाँ पर आ सकती है, तो आपको रिलायंस में भी दोस्तों यहाँ पर नज़र रखनी चाहिए। तो बजाज फाइनेंस, रिलायंस, ठीक है, साथ ही साथ अगर आप देखें तो यहाँ पर जो है पीडी लाइट में भी आई थिंक में वो करेक्शन देखने को मिल रही है, ठीक है। और अगर हम बात करें तो मैंने दोस्तों यहाँ पर नोट डाउन करे थे, मैं आपको बताता हूँ, देखिए कौन कौन से stocks पे मेरी नज़र है, ठीक है। प्राइवेट बैंक्स पे मेरी नज़र है, जहाँ पर H D F C, Kotak bank और आई सी आई सी आई बैंक पे आप नज़र रख सकते हैं। दीपक नाइट्राइट, ठीक है, नवीन फ्लोरिन जैसे stocks जो हैं दोस्तों इन पे आप नज़र रख सकते हैं। क्वालिटी कंपनीज हैं, मार्केट में ये पहले भी दोस्तों इस सिचुएशन को फेस करके आ चुकी हैं। तो ये है दोस्तों मेरे portfolio में जो कंपनीज हैं जिन पे मेरी नज़र है, करेक्शन होए तो इनको और एक्यूमुलेट किया जाए और लॉन्ग टर्म होल्ड करने में दोस्तों यहाँ पर जो है मुझे लगता है बहुत ज़्यादा यहाँ पर हमको एडवांटेज मिलने वाला है लॉन्ग टर्म में। तो लॉन्ग टर्म निवेशित रहिए, क्योंकि मार्केट में सस्टेन अगर हमने कर लिया, सर्वाइव अगर कर लिया, क्वालिटी कंपनीज अगर हमारे portfolio में है तो लॉन्ग टर्म में वेल्थ अपने आप बन जाएगी। तो ये है दोस्तों पूरा एनालिसिस, छह कारण मैंने आपको यहाँ पर बताया क्या है कारण। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और कोई आपके क्वेश्चन डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं, जरूर रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.